हेलो गाइस, सो ऐसी कुरकुरी चटपटी aloo chaat खाने को मिल जाए तो आप मना कर सकते हो इसे। सो किसका वेट करो, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो और इस रेसिपी को बना के एंजॉय करो। सो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ले लिया था आलू, उन्हें अच्छे से पील कर लिया था और उसके बाद हमने इसे कट कर लिया था छोटे छोटे पीसेस में। उसके बाद अच्छे से वॉश कर लिया था दो से तीन पानी में। अब बारी आती है आलू को तलने की, जिसके लिए हमने एक कढ़ाई में ऑयल हीट कर लिया है और उसमें हम डालेंगे आलू, लेकिन हम सारे आलू नहीं डालेंगे, थोड़े ही डालेंगे। और इन आलू को हमें तलना होगा स्लो फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं तलना है, नहीं तो ये कच्चे रह जाएंगे। और दो से तीन मिनट के बाद इन्हें स्लो फ्लेम पे तलने के बाद इनका कलर हल्का हल्का चेंज होगा। अब हमें इसे निकाल के रख लेना है। अब बाकी बचे हुए आलू को भी हमें इस तरीके से तल लेना है। और जब तक ये आलू हम तल रहे हैं तब तक पहले वाले आलू ठंडे हो चुके होंगे। अब हम इन्हें डालेंगे और इन्हें हम तलेंगे हाई फ्लेम पे ताकि ये अच्छे से क्रिस्प हो जाए और उनका कलर भी चेंज हो जाए। और अब धीरे धीरे ये आलू अपना कलर चेंज कर रहे हैं। आपको जितना डार्क रखना है आप उतना डार्क रख सकते हैं। अब इन आलू को निकाल लेंगे और बचे हुए आलू को भी इसी तरीके से बना लेंगे। अब सारे आलू को तलने के बाद में इनमें हम डालेंगे सबसे पहले एक चम्मच इमली का पानी यानी टैमरिंड वाटर, एक चम्मच हरी चटनी यानी ग्रीन चटनी, नमक यानी सॉल्ट, आधा चम्मच चाट मसाला या फिर जलजीरा पाउडर, आधा चम्मच रोस्टेड जीरा पाउडर यानी क्यूमिन पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर यानी रेड चिली पाउडर। और अब बस बारी आती है इन सबको मिक्स करने की। और बस इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद बारी आती है इसे सर्व करने की। और इसे सर्व करने के बाद इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे लेमन जूस यानी नींबू का रस। और फाइनली इसी के साथ हमारी क्रिस्पी गर्मा गर्म दिल्ली स्टाइल aloo chaat बनके तैयार है। So I hope you enjoyed my today's recipe, and if you did, then don't forget to share this recipe with your friends and family. And thanks for watching my video.